तो चौवनवे HARYANA दिवस पर सीएम MANOHAR LAL का संदेश। पीएम सीएम MANOHAR LAL ने दी प्रदेशवासियों को बधाई। नवनिर्वाचित सरकार ने कहा, नया कार्यकाल शुरू किया। सीएम तिरपन साल में HARYANA की बड़ी उपलब्धियों पर गर्व। तो सीएम MANOHAR LAL ने दी जानकारी, नवनिर्वाचित सरकार ने नया काल शुरू किया। तो प्रदेशवासियों को सीएम का संदेश, तिरपन साल में HARYANA की बड़ी उपलब्धियों पर गर्व। सीएम ने कहा कि HARYANA की उपलब्धियों की चर्चा विदेशों तक में होती है। वहीं सीएम ने कहा कि आधुनिक HARYANA के लिए परिश्रम करने वालों के प्रति कृतज्ञ हैं।
हुए हैं। HARYANA वासी भाइयों बहनों और प्यारे बच्चों, HARYANA के चौवनवें स्थापना दिवस के ऐतिहासिक अवसर पर मैं आपको हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएँ देता हूँ और सभी के उज्जवल भविष्य की मंगल कामना करता हूँ। यह अत्यंत सुखद संयोग है कि आज के इस ऐतिहासिक दिवस से मात्र चार दिन पूर्व दीपावली के पावन पर्व के शुभ अवसर पर आप द्वारा नवनिर्वाचित सरकार ने आगामी पाँच वर्ष तक जनसेवा का नया कार्यकाल शुरू किया है। प्रदेश में चौदहवीं विधानसभा के लिए शांति और सौहार्द के वातावरण में चुनाव संपन्न हुए हैं। यह आपकी लोकतांत्रिक सूझबूझ, सामाजिक समरसता, आपसी प्रेम प्यार और भाईचारे का परिणाम है और प्रमाण भी है। इसके लिए मैं प्रदेश के सभी मतदाताओं को हार्दिक बधाई देता हूँ। प्यारे प्रदेशवासियों, जब हम अपने पिछले तिरपन वर्ष के अतीत में झांक कर देखते हैं तो हमारे इस छोटे से प्रदेश की बड़ी-बड़ी उपलब्धियों पर हमें गर्व होता है। एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को जब HARYANA एक पृथक प्रदेश के रूप में अस्तित्व में आया तो अधिकांश बुद्धिजीवियों का मत था कि इतना छोटा राज्य शायद ही कभी सफल हो पाएगा। जो कर्मचारी संयुक्त पंजाब से इधर ट्रांसफर हुए, उन्हें डर लगता था कि कहीं नए प्रदेश में उन्हें वेतन के लाले न पड़ जाएँ। परंतु प्रदेश की जनता अपने उज्जवल भविष्य के प्रति आशावान थी, इसलिए हर आम और खास अपने रोजमर्रा के जीवन में और अधिक मेहनत करने लगा। उस समय मेरी आयु मात्र बारह वर्ष की थी। मुझे याद है कि हमारे गांव बनियानी में बिजली नहीं थी। स्कूल से छुट्टी होने पर रोटियों से भरे कटोरदान को खेत में काम करते श्रमिकों तक ले जाने के लिए मैं कच्चे रास्तों पर भागते भागते जाता और शाम को मिट्टी के तेल से जलने वाली लालटेन की रोशनी में पढ़ाई किया करता। उस काल के कठिन जीवन के विपरीत आज HARYANA कहीं अधिक संपन्न और खुशहाल है।
आज HARYANA की उपलब्धियों की चर्चा पूरे देश में ही नहीं अपितु विदेशों में भी होती है। आज के इस पावन अवसर पर स्वतंत्र भारत के एक पृथक राज्य के रूप में HARYANA के गठन के लिए संघर्ष करने वालों तथा आधुनिक HARYANA के निर्माण के लिए कठिन परिश्रम करने वालों के प्रति हम कृतज्ञता व्यक्त करते हैं। धरती का सीना चीरकर हर भारतवासी के भरपेट भोजन के लिए अन्न उगाने में जुटे किसान, मेहनत कश मजदूर, उद्यमशील उद्योगपति, कर्मठ व्यापारी, शानदार खिलाड़ी, सभी के प्रयासों से हमारा आज का प्यारा और न्यारा HARYANA बना है। इस विकास यात्रा में राजनीतिक क्षेत्र के अनेक महानुभावों, विशेषकर समय-समय पर प्रदेश के शासन की बागडोर संभालने वाले सभी भूतपूर्व मुख्यमंत्रियों ने भी अपनी-अपनी सोच के अनुरूप महत्वपूर्ण योगदान दिया है। HARYANA के गठन के बाद अनेक नेताओं ने राज्य को आगे बढ़ाने का कार्य किया। प्रारंभ में पंडित भगवत दयाल शर्मा और राव वीरेंद्र सिंह थोड़े-थोड़े समय तक ही HARYANA के मुख्यमंत्री रहे, परंतु उन्होंने तत्कालीन चुनौतियों का डटकर मुकाबला किया और नए संसाधन जुटाने के प्रयास शुरू किए। चौधरी बंसीलाल ने 1970 के दशक में हर गांव तक सड़क और बिजली पहुंचाने और उठान सिंचाई द्वारा मरु क्षेत्र में भी पानी पहुंचाने का अनोखा काम किया। इसके बाद श्री बनारसी दास गुप्ता ने विकास की गति को आगे बढ़ाया। चौधरी देवीलाल ने राजनीति में लोकराज लोकलाज से चलता है का मूल मंत्र हमें दिया। उन्होंने समाज कल्याण के क्षेत्र में एक नई सोच को मूर्त रूप देते हुए 80 के दशक में हर बुजुर्ग को 100 रुपये प्रति माह वृद्धावस्था सम्मान पेंशन देकर एक नया राष्ट्रीय कीर्तिमान स्थापित किया। चौधरी भजनलाल के कार्यकाल में भी विकास और जनकल्याण के क्षेत्र में HARYANA निरंतर आगे बढ़ा। उन्होंने अपनी बेटी अपना धन जैसी अनूठी योजना को लागू करके कन्या भ्रूण हत्या को सरकारी स्तर पर रोकने का प्रथम प्रयास भी किया। इसके बाद श्री ओम प्रकाश चौटाला ने HARYANA को वैट लागू करने वाला देश का प्रथम प्रदेश बनाया और सरकार आपके द्वार कार्यक्रम शुरू किया। उनके बाद श्री हुकम सिंह ने राजनीति को सादगी के नए आयाम दिए। श्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा के कार्यकाल में प्रदेश ने आधारभूत ढांचे तथा खेलों के क्षेत्र में कई उपलब्धियां प्राप्त की। हमने अपने पिछले 5 साल के कार्यकाल में कई नई पहल की, जिनसे HARYANA केरोसिन मुक्त, खुले में शौच मुक्त और पढ़ी लिखी पंचायतों वाला भारतवर्ष का एक, एकमात्र राज्य बना। हमने ई गवर्नेंस की सहायता से भ्रष्टाचार पर अंकुश लगाने तथा नागरिकों को घर बैठे सरकारी सेवाओं का लाभ मिल सके ऐसी व्यवस्थाएं खड़ी की। एक स्वस्थ, सक्षम, समर्थ, सशक्त एवं शिक्षित HARYANA बनाने की दिशा में कई नए प्रकल्प शुरू किए।
तो HARYANA दिवस पर सीएम MANOHAR LAL ने प्रदेशवासियों को पॉजिटिव संदेश दिया।